तूस्डे को सौधर्न अक्टर धनुष के चैन्नाई रेजिदेंस पर आये बॉंब थ्रेट के बाद कॉलीवड इंडास्ट्री में हरकंप मच गया हालांकि इसके कुछ देर बाद ही ये पता चला कि ये थ्रेट कॉल्स उसी मेंटली इल परसन ने किया था who had made a fake bomb threat call to actor सूर्या a few days ago reportedly एक anonymous person ने तूस्डे को पुलीस कंच्रोल रूम में दो बार कॉल करके ये कहा कि actor धनुष और विजय कांथ के घर पर bomb set किये गए है bomb threat calls के बाद धनुष के चिननाई residence पर जब bomb squad और sniffer dogs के साथ search operation चलाया गया तो पुलीस officials को पता चला कि ये दोनों phone calls एक ही शक्स ने किये है reportedly ये शक्स पुलीस की गिरफतारी से escape होने में कामियाब रहा और फिलहाल उसे पकरने के लिए search operation जारी है पिछले कुछ महीनों में तामिल film celebrities और politicians को bomb threat मिलना has become a common thing और इन continuous phone calls को देखते हुए इन celebrities के fans ने पुलीस से request की है कि वो ऐसा करने वालों के खलाफ strict action ले इससे पहले धनुश के father-in-law और superstar अजनीकांत के घर पर भी एक mentally challenged minor boy ने ही bomb threat calls दिये थे and after knowing about the minor boy's condition रजनीकांत ने उसकी family को financial help offer की थी साथ ही रजनीकांत ने उस minor boy के educational expenses पूरे करने का promise भी किया था work front पर धनुश ने हाल ही में Anand El Rai की film अतरंगी रेकेक schedule को complete किया है इस film में धनुश के साथ सारा अली खान lead role में है जब की Akshay Kumar extended cameo में नजर आएंगे सुने में आया है की इस role के लिए Akshay Kumar ने two weeks का time allot किया है and reportedly he is getting around 27 crores for the special appearance अईब आएंब कैंकी, में घे साथ से अली खाना आएंगे